मेरे प्यारे दोस्तों, सो आज हमारे साथ गेट 2022 के टॉपर औल इनरेंग 22 श्रे अगरवाल मौझूद हैं श्रे ने सिवल इंजिनिरिंग की अपनी पढ़ाई बिट्स पिलानी से की है और पास आउट हुए है 2020 में 2020 में और वहां से भी करने के बाद इनका जो सफर रहा किस तरीके से इन्होंने पनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाया कब इन्होंने स्टार्टिंग में सोचा कब प्र समझ में आता है हमें भी अपना विजन दिखने लगता है और इसी लिए यह टॉपर स्टॉक करवाया जाता है यह सो हाटी कॉंग्राचुलेशन्स तो यू और यूर फैमिली फोर स्कोरिंग दिस रैंक 22 विच इस ड्रीम रैंक एंड हैपी होली तो यू और यूर फैमिली और यूराइट विचे इस अपने बेबी स्टेप्स लिए थे फ़र्स्ट गेट की प्रिपरिशन को लेकर वो जो स्टेप्स थे वह कहां से थे और उसके आगे बर्जाई व्यू में हमें बताएए कि आपने कैसे कैसे स्टेप्स लेकरकर के यहां तक क्या अपना अचीवमे बुक्स के तुरू गेट के प्रपरेशन कर रहा था। फिर जैसी कॉलेज के पासाउट होने के बाद आए ओड़र्ट पोस्टल पैकेज और तुरू थे पोस्टल पैकेज आए इस्टार्ट प्रपरेशन पूर गेटन यसी तुरू टेटर ओन जोब तो आफ्टर देजॉब इस तुरू पीट जोब तो आपको किस तरीके से हेल्प मिली क्योंकि कोर्स जब हम लोग तीन घंटे की मुवी नहीं देख पाते हैं कंटिनुएसली यहां तो आपको वन थाउजन आवर प्लस त्वेल हंड़र आपको ऑनलान लेक्टर्स देखने हैं तो आपको मेड़ीज अब मेड़ीजी के टीचर्स ने किस तरीके से मोटिवेट करते रहे क्या आपको स्ट्रेटीजी लगानी पड़ी खुद को मोटिवेट करने के लिए उनलाइन लेक्टर्स के लिए ताइमली मोटिवेशन समिलता है था सब जो भी मेड़ीजी के टीचर्स हैं एंड यहल्प मेड़ीजी आपकी तो अब जोट एंड पीजा के लिए फैर्टिप जोटिवेशन सम्टतिक आइंड रही तो डीकेशन वट टीच की आवर वैंस तो तहिनी ताइमली मोटिवेशन वैट था इसके बाद डेकेशन वर्स कि I was having a thing as I left the job क्योंकि so that was something की अभी गेट नहीं तो कुछ नहीं तो देट अनदर डेडिकेट मोटिवेशन आप अल्रेडी राइट राइट बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तो श्रे आप ये बताईए कि कोर्स जॉइन करने के बाद आपने अपनी स्ट्रेगी को कैसे ड़ा चैनल आईज कि या स्ट्रेजिया आपने रखी को जॉइन करने के बाद कि आप कितने लेक्चर्स देख पा रहे हैं पर डें कैसे रिवीजिन कर पा रहे हैं अन लेक्च्र्स का तो वाट वज यार एप्रोच सर इचनल इस तर्टेम्हां फेबरी सब्सक्रान विए मग्हश्त कि ट्राइब है है तो तर्टेम्स वार यह लू दोग्टारमून चजब आट अच्छे प्रॉल्म्स तरफिरेंटीबली, कि अच्छे प्रोल्मने वर यह दौत अच्छे प्रॉलम्स और आच्छे कंवर प्रि and regularly after 15 days or one month I kept revising my course and first of all my main target was to complete out the course by the October and since all the course was completed out by October from the Medici side then I started revising it from the November itself and regularly giving up the test from December. Giving up the mock test helped me a lot because giving this environment of the examination center is an important thing some somewhat some of my friends keep panicking after giving the test I asked them so they were like we panicked during the test so that is something which helped me that's it giving test is more important for me yes giving test is more important absolutely absolutely अच्छा ये बताईए श्रे की ऐसी कौन सी चीज़े हैं जो में online lectures के दोरान क्योंकि हम पूरी तरही से online dependent हैं जो नहीं करनी चाहिए अब्यों कि चीज़े तौरान वाट पॉर्ण वाट्रों की कि सिंस आ वस वाचिंगे तरॉन लापटॉप आप अप वी शुट ंपसाइड आर मोबाल फोन मैंने कई मेरे दोस्तों को देखा है कि वह जो मोबाल फोन लेकर बैटते होते हैं और ये कीप जो रॉलिंग दर फ we should not miss our classes and if we miss our classes by one day so it is our responsibility to complete it on the very next day this is something we should not miss out miss out our classes that's something important and keep review keep revising because environment is missing out environment is missing out from the offline classes so in online online badges environment is important they have to keep revising absolutely absolutely so did you follow any other material or resource apart from what was taught in the class nothing else notes was highly sufficient i revised my notes uh for this purpose i think i revised my notes more than five times okay more than five times throughout so can you can you just recall my love a casey uh jankari ke liye ki jab aap pehli baar pardete kisi bhi topic ko first time naya naya pardete to aap usko first time revision kitnay time may kar lete te up sir first time i used to keep the targets suppose environmental engineering so in the environmental engineering it was uh it was uh wastewater treatment and that there was water treatment plants there are two two topics two different uh subjects so for these i used to keep it like one day for wastewater and one day for water engine water environment water treatment plant and this this is this type i used to divide it in subjects in race in a day that's it that's it after that's it this is something target i have to reach hmm i have to use i used to break it in targets small targets okay okay two arts may be subject to complete complete two arts may be subject to complete me karnei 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 मतलब आप work breakdown structure पढ़के apply कर रहे थे चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तो यह तो बढ़ी अच्छी बाते आपने बताई है अच्छा आप यह बताई है कि अभी आगे का आपका क्या प्लान है अभी आगे क्या सोच रहे है गेट की रैंक के बाद अभी प्लान कर रह कि अभी प्यस्यूस का टार्गेट है और किस किस तरह क्या अभी आप लोग ने डाउन दे लाइन प्यस्यूस में ही पूरा का पूरा फ्यूचर देख रहे हैं आगे चलके यह सी इसी वागर भी आप प्लान कर रहे हैं I was I am planning for csr right now acha civil services yeah yeah due to some some of your personal physical incapabilities okay okay no issues no issues yeah but civil services will provide you that opportunity to go into the bureaucracy great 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 so बहुत अच्छा लगा श्रे आप से बात करके you are really inspirational and you have a you know streamlined approach towards your preparation and definitely you will excel in whatever you are doing I am very very sure about it I am absolutely sure so keep on doing the good work and all the best all the best to you and your family and a very very happy holy okay thank you so much